हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी लोग। तो आज हम लेकर आ गए हैं आपकी दूसरी क्लास। और क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि R R B A L P का हम लोग बत्तीस सौ पचास रुकनी पब्लिकेशन और यूथ पब्लिकेशन का ये बैच लेकर आए हैं फ्यूचर कूल एप्लीकेशन पे, जहां पे ये क्लासेस चल रही है। और इसके अंदर में हम लोग चैप्टर वाइज सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं विद ट्रिक अप्रोच और ट्रिकी अप्रोच, और साथ में इसके कॉन्सेप्चुअल तरीके को भी साथ में सीखते हैं, जिससे कि आप मैथ्स के अंदर में पूरे के पूरे मार्क्स लेकर आ सकें। तो स्टार्ट किया जाए क्लास को आज। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले या फिर बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन एक इजी सा क्वेश्चन है, एनटीपीसी का पूछा हुआ क्वेश्चन, दो हज़ार बीस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो लास्ट क्लास जो हमने डिस्कस किया था तो वहाँ पे आपको ये सब चीज़ें बताई गई थी, और जैसा आप देख पा रहे हैं कि कैसे कम्प्लीमेंट्री वाले एंगल वाले क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। और पहले तो वीडियो जितने लोग लाइव आ चुके हैं वो लोग वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। घोष जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, और बाकी इस क्वेश्चन को भी लगाएंगे। क्वेश्चन में देखिए बहुत आसान सा क्वेश्चन एक हमारे पास है, जैसा आप देख पा रहे हैं। आसान क्वेश्चन का मतलब ये हुआ कि आप देखेंगे यहाँ पे कि हमारे पास देखिए ये इन दोनों कोणों का योग जो है ना वो कितना है, नाइन्टी डिग्री है। तो ये कम्प्लीमेंट्री एंगल हो जाते हैं, जिससे इनकी वैल्यू वन हो जाती है। जैसे कॉट में भी एक कम्प्लीमेंट्री एंगल लगेगा और टेन फोर्टी फाइव का मान वन होता ही है। तो पहला वाला पाँच, दूसरा वाला तीन और लास्ट वाला दो, ये दोनों सभी मिला के कितने हो जाएंगे, दस हो जाएंगे। यानी बड़ा इजी क्वेश्चन था ये, इसमें कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको क्या पता होना चाहिए कम्प्लीमेंट्री एंगल के बारे में। लास्ट वाले जो ट्रिग्नोमेट्री क्लास हुई थी वहां पे मैंने डिस्कस किया था ये कम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होता है। दो कोणों के अगर नाइन्टी डिग्री हो तो टेन और टेन का गुणनफल, कॉट और कॉट का गुणनफल वन होते हैं। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, आगे से ध्यान रखेंगे। ए प्लस बी की वैल्यू अगर नाइन्टी डिग्री है, then पहला कंडीशन अगर टेन ए और टेन बी दिया हुआ है तो इसका मान वन होगा। दूसरा कंडीशन अगर एक कॉट में दिया हुआ है कॉट ए कॉट बी तो इसका मान भी वन होगा। तीसरा अगर साइन के साथ कॉस का दिया हुआ है कॉस बी फ्रैक्शन में, साइन में गुणनफल में नहीं होता है, तो ये भी हमारे पास क्या होता है वन। ऐसे बहुत सारे बन जाएंगे सभी में अगर बनाना चाहें तो। तो ये सभी वैल्यू देखिए, ये वाला यहाँ से हो गया साइन, ये ये नीचे आएगा तो कॉस बन जाएगा, इसके वजह से ये वैल्यू कितनी हो जाती है, वन हो जाती है। क्या ये विजिबल है आपको? रेड कलर यहाँ पे कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है? एक बार जल्दी से बताएंगे कमेंट करके कि रेड कलर में कोई दिक्कत तो नहीं है। रेड कलर आप आसानी से देख पा रहे हैं।
विजिबिलिटी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, सभी लोग बताएंगे? हाँ, रेड कलर में अगर कोई दिक्कत है तो हम लोग आगे दूसरे कलर से भी लिख सकते हैं, ठीक है। और साथ में हमने math special one live batch, foundation batch, railway हो या फिर आपका SSC का एग्जाम हो, उस सभी के लिए कंप्लीट कोर्स है। इस सभी कोर्स में आप अगर बैच लेना चाहते हैं तो फ्यूचर फिफ्टी कोड का यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। <coughs> बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक छोटा सा फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये, इसको ध्यान रखेंगे, आगे से कभी भी मिलता है अगर कि कॉस थीटा, अगर हमारे पास cos theta cos sixty minus theta और कॉस सिक्सटी प्लस थीटा, अगर ऐसा कुछ मिल जाए तो ये होता है one by four cos three theta के बराबर होता है। ये साइन में भी काम करता है, sine theta sine sixty minus theta sine sixty plus theta, तो ये भी हमारे पास one by four sine three theta के बराबर होता है। तो वही सेम चीज यहाँ पे भी, अगर थीटा के जगह पे अगर आप बीस डिग्री ले लेते हैं, अगर आप थीटा के जगह पे बीस डिग्री का मतलब अगर यहाँ पे देखिए अगर बीस है तो ये सिक्सटी माइनस बीस है और ये वाला देखिए सिक्सटी प्लस बीस है, तो यहाँ से इसका आंसर क्या हो जाएगा one by four cos three into में ट्वेंटी डिग्री, यानी वन बाई फोर और कॉस सिक्सटी डिग्री, और कॉस सिक्सटी डिग्री की जो वैल्यू होती है वो वन बाई टू होती है, दोनों को गुणा कर लेंगे, ये वन बाई एट क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। और यहाँ से टेन का भी निकाल सकते हैं, अगर इन दोनों को डिवाइड कर दें तो देखिए हमारे पास एक और फार्मूला बन जाएगा, tan theta tan sixty minus theta tan sixty plus theta, और ये हो जाएगा हमारे पास टेन थ्री थीटा हो जाएगा। ये one by four one by four cut जाते हैं डिवाइड करते समय, तो हमारे पास ये बनता है। तो ये तीन रूल है, अगर इस पर क्वेश्चन पूछा गया है तो आगे भी पूछा जा सकता है, इसके लिए तैयार रहेंगे। तो जिनका सी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा इजी क्वेश्चन है, सीजीएल के एग्जाम में, CHSL में, सीपीओ में, रेलवे में कई बार पूछा जा चुका है ऐसा क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चनों में हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था, इस क्लास में मैं फिर से बता रहा हूँ कि कभी भी अगर ट्रिग्नोमेट्री में, अगर ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन में कुछ वैल्यू दिया है और डायरेक्ट आपको आंसर दिया हुआ है न्यूमेरिकल वैल्यू में, तो ऐसे केस में आप थीटा की वैल्यू कुछ भी रख सकते हैं, बस इन्फानाइट नहीं होना चाहिए, मतलब उस वैल्यू को रखने पे इन्फानाइट आंसर नहीं आना चाहिए। तो उस केस में देखिए हम यहाँ पे अगर साइन कॉस ही क्वेश्चन में सिर्फ दिया हुआ है तो थीटा की वैल्यू आप चाहें तो नाइन्टी डिग्री ले लीजिए या फिर थीटा की वैल्यू या तो जीरो डिग्री ले लीजिए, दोनों में से कोई भी। अगर हम इन दोनों में से कुछ भी लेते हैं, देखिए नाइन्टी रखेंगे तो ये वाला वन, ये वाला जीरो, अगर नाइन्टी रखते हैं तो ये वन और ये वाला जीरो, तो ये दो और माइनस में तीन बचेगा और आंसर कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। यानी बड़ा इजी सा।
आसान सा क्वेश्चन है, सिर्फ बेसिक बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए जिससे आप एग्जाम में आसानी से कर सकते हैं। बाकी आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा साथ में लाइक करते चलिए, शेयर करते चलिए, और वीडियो कंप्लीट होने के बाद आप कमेंट करके भी बताएंगे कि कैसा रहा वीडियो, जिससे आपकी डेली क्लासेस आपको मिलती रहे साथ में। चलिए बताएंगे सभी लोग, बिल्कुल मैं सबकी सभी के कमेंट पढ़ रहा हूँ, ठीक है। अभी हम लोग क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, कमेंट पे उतना नहीं, ठीक है। तो अभी आप लोग जो भी क्वेश्चन होगा उसको लास्ट में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री का मिक्स क्वेश्चन इसको बोलते हैं हम लोग। कि कहीं ना कहीं अलजेब्रा में ट्रिग्नोमेट्री मिला दिया जाए तो ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं, और ऐसा नहीं कि ये नया क्वेश्चन है और पहली बार दो हज़ार इक्कीस में नहीं पूछा गया, इससे पहले भी कई बार पूछे जा चुके हैं SSC के एग्जाम में। क्योंकि टीसीएस आपका पेपर करवाएगी तो टीसीएस SSC का भी पेपर करवाती है, तो बहुत सारे क्वेश्चन एक दूसरे के कॉमन दिखते हैं, एक जैसे पैटर्न पे दिखते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे सेक थीटा की वैल्यू फाइव एक्स है और टेन की वैल्यू ये दिया हुआ हमारे पास। तो क्यों ना हम देखिए यहाँ पे स्क्वायर के फॉर्म में पूछा हुआ, तो इन दोनों का भी स्क्वायर कर लें। तो ये एक अगर मैं सेक स्क्वायर को भी स्क्वायर कर लूं और टेन को भी स्क्वायर कर लूं और दोनों को घटा लूं, इसका स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस एक्स स्क्वायर आ जाएगा, पच्चीस एक्स स्क्वायर, और इसका करेंगे तो पच्चीस बटे में एक्स स्क्वायर आ जाएगा माइनस में, और इस पूरे की जो वैल्यू होती है ना ये वन हो जाती है। हमने घटाया क्यों दोनों को, क्योंकि यहाँ घटाने के लिए दिया था, तो ये इधर वन आ गया और पच्चीस दोनों में कॉमन है, अगर इसको नीचे इधर ला दूं तो इधर बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस में वन बाई एक्स स्क्वायर, यानी इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई एक बटा पच्चीस। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, दस पहले से दिया हुआ था और इसकी वैल्यू एक बटा पच्चीस हमारे पास आ गई। पांच से कट जाएगा दो बार में, पांच से पांच बार में, तो दो बटे में पांच आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा, जो ऑप्शन नंबर बी है। तो बिल्कुल सही है, जिन लोगों का दो बटे पांच आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल सही है। चलिए अगर कोई भी डाउट हो तो आप डाउट का क्वेश्चन कमेंट करिए, साथ में मैं डाउट वाले क्वेश्चन को बिल्कुल कमेंट को लेता रहूंगा। अगर कुछ पूछना चाहते हैं, कोई क्वेश्चन अगर आपको पूछना हो जो आपको लगता हो कि बहुत बड़े क्वेश्चन है और उसको कम समय में आपको लगाना चाहते हैं, अगर किसी को भी प्रॉब्लम आती है, ठीक है, कोई भी अगर आपके रेलवे का कोई भी क्वेश्चन अगर मिलता है जिसमें आपको लगे कि बड़ा क्वेश्चन है, इसका छोटा सोल्यूशन नहीं हो पा रहा है, तो आप इस नंबर पे मैसेज भी कर सकते हैं। डाउट लाइव क्लास के अंदर भी हम आपको क्वेश्चन को सॉल्व करके बताना सिखाएंगे कि कैसे क्वेश्चन को आप इजी तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। तो चल चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग बिना टाइम वेस्ट कर। साइन पंद्रह का मान वैसे तो याद होना चाहिए आपको कि साइन पंद्रह का मान होता कितना है, लेकिन अगर मान लीजिए नहीं याद है तो आप साइन पंद्रह को पैंतालीस माइनस तीस लिख सकते हैं और इसमें साइन ए माइनस बी वाला फार्मूला लगा सकते हैं। साइन ए माइनस बी का फार्मूला लगा के भी आप सॉल्व कर सकते हैं कि sine A cos B cos A sine B, इससे हम लगा के भी सॉल्व कर सकते हैं कि पैंतालीस तीस का मान पता होना चाहिए। वैसे अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे के लिए और कोई भी वन डे एग्जाम के लिए कर रहे हैं और जहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री पूछी जाती है वहां पे साइन पंद्रह का मान आपको पता होना चाहिए, कॉस पंद्रह का मान पता होना चाहिए, पचहत्तर का पता होना चाहिए, क्योंकि ये सब चीजें क्या होती है कि एग्जाम में हम लगाने का समय नहीं रहता हमारे पास, हमको पता होना चाहिए, हम डायरेक्ट आंसर कर लें। टेन पंद्रह इस सब की वैल्यू हमको पता होनी चाहिए पहले से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। यहाँ पूछा गया है साइन ए बाई टू का मान, यहाँ साइन थोड़ा छोटा था इसलिए, अगर ट्रायंगल ए बी सी बराबर टू एस दिया हुआ, एक कॉमन चीज ऐसे ही फार्मूले वैसे तो नहीं पूछे जाने चाहिए थे आपके एग्जाम में, लेकिन अगर पूछे गए हैं, ये है प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल का क्वेश्चन। अगर देखा जाए तो ये सिलेबस जब I I T का एग्जाम कोई देता है, जे ई का यानी एक तरीके से मेंस, तो वहां पे आप जब देखेंगे तो आपको ये प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ट्रायंगल के साथ ट्रिग्नोमेट्री का जो यूज होता है वहां पे प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल के क्वेश्चन बनते हैं। वैसे मैं एक तरीका बताता हूँ क्वेश्चन सॉल्व करने का कि अगर हमको साइन ए बाई टू पूछा हुआ है तो आंसर में सिर्फ बी और सी में ही आंसर आएगा। एस जो है वो सेमी पेरीमीटर है, तो बी और सी में आंसर हमको चाहिए। देखिए ए सी में आंसर आ गया तो ये गलत है, बी सी में ये आंसर आ गया ये सही है, और देखिए यहाँ पे एस ए बी सी सब आ गए, यहाँ पे भी हमारे पास बी सी ए सब आ गया, तो ऐसा नहीं होगा, तो हमारे पास एक ही आंसर होगा, जिससे याद करने का तरीका आपको रहे आगे में। याद देखिए फार्मूला, पूरा फार्मूला कितना फार्मूला याद कर सकते हैं, इतना ध्यान रखना कि ट्रायंगल वाले सोल्यूशन वाले क्वेश्चन में अगर हमारे पास ए बाई टू पूछा हुआ है, ये हाफ एंगल फार्मूला होता है। अगर आप थ्योरी क्लास देखे होंगे तो उसमें आपको सिखाया भी गया है ट्रिग्नोमेट्री के, जो आप लोग बैच के अंदर होंगे तो वहाँ half angle formula, compound angle formula सारा चीज बताया गया है। तो उसके हिसाब से आपको बस याद करने का एक ट्रिक मैं बताता हूँ। अगर ए दिया है तो आंसर बी और सी में आएगा। अगर यहाँ सी बाई टू देता तो यहाँ ए बी के आंसर में जो आंसर आता वो वाला हमारा सही होता। जैसे यहाँ ए और सी दिया है तो ये किसका फार्मूला होगा, साइन बी बाई टू का होगा। ये वाला किसका होगा, साइन बी बाई टू का फार्मूला होगा। इसको ध्यान रखेंगे, इस तरीके से याद रख सकते हैं जिससे एग्जाम में आपसे गलती ना हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। Tan A plus tan two A plus tan three A बराबर tan A tan two A और टेन थ्री ए है। तो अब एक तो तरीका ये होता है कि ऑप्शन से वैल्यू पुटिंग लगा के देख लें कि क्या होगा। ऑप्शन देखिए पाई बाई सिक्स जो होता है ना, पाई बाई सिक्स, पाई का मतलब होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तो ये मतलब तीस डिग्री है, तो तीस डिग्री मतलब ये डेढ़ सौ है अगर देखा जाए तो। कैसे, तीस पच्चीस डेढ़ सौ। ऐसे ये देखिए पाई बाई थ्री कितना हमारे पास होता है, पाई बाई थ्री मतलब ये साठ डिग्री है, और टू बाई बाई थ्री मतलब हो गया कि पाई बाई थ्री के साठ गुना एक सौ बीस डिग्री है, ठीक है। ऐसे ये पाई बाई थ्री कितना होगा, साठ होगा, टू पाई बाई थ्री कितना होगा, एक सौ बीस होगा। आप वैल्यू रख के चेक कर सकते हैं इसमें कि जिसपे वैल्यू हमारा सेम आ जाए, लेकिन इसमें हमको टाइम लग जाएगा। वैसे तो ये फार्मूला बहुत इजी सा फार्मूला है, अगर आपको आइडिया हो, अगर आप पहले से पढ़े हैं tan A plus B plus C या फिर ट्रायंगल में पढ़े हैं किसी भी तरीके से, तो भी आप सीख सकते हैं। मैं लगाने का इसका अप्रोच बताता हूँ। वैसे तो ऑप्शन से जा सकते हैं जब हमको कोई चीज ना पता हो तब के केस में।
तो अब यहाँ पे देखिएगा क्या होगा कि अगर मैं इसको इधर लेके चला जाऊं, ध्यान से समझिएगा क्योंकि फार्मूला हमको क्या पता है, अगर मैं इसको सॉल्व करूं ऐसे तो हम यहाँ थोड़ा सा जगह चाहिए इसके लिए, तो हम क्या करते हैं अलग पेज ले लेते हैं। अगर हम इधर ऐसे कर दें कि एक तरफ हम छोड़ देते हैं टेन ए और टेन टू ए, ठीक है, टेन टू ए छोड़ दें और इधर ले आए, इधर हमारे पास क्या था, टेन ए था, टेन टू ए था, टेन थ्री ए था और इधर माइनस में टेन थ्री ए आ गया। अगर इन दोनों में टेन थ्री ए देखें तो ये हमारे पास कॉमन है, तो कॉमन वाले लैंग्वेज में हमारे पास क्या होगा, इसको tan A plus tan two A हमने छोड़ दिया ऐसे, और इधर से टेन थ्री ए को अलग से कॉमन ले लिया, तो ये क्या बच जाएगा हमारे पास, tan A tan two A और माइनस में वन बच जाएगा। अगर यहाँ से टेन थ्री ए का मान निकाला जाए, टेन थ्री ए का मान, देखिए ये क्या बन के आएगा, tan A tan two A और नीचे में देखिए क्या आएगा, tan A tan two A और माइनस में वन। तो ये फार्मूला हो जाता है टेन ए प्लस बी का फार्मूला। अगर आप पढ़े हैं तो tan A plus tan B tan A tan B minus, देखिए ये उल्टा है वैसे तो, यहाँ माइनस में आएगा आंसर, इसलिए हमने क्या किया कि इस पूरे को हम क्या कर सकते हैं कि टेन थ्री ए की जो वैल्यू होगी ना, इसको भी हम टेन थ्री ए लिख सकते हैं, लेकिन ये माइनस सिंबल के साथ आएगा। क्या आएगा, माइनस सिंबल के साथ आएगा। अच्छा माइनस क्यों आएगा, क्योंकि वहां पे हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो माइनस थ्री टेन ए उसको लिख सकते हैं, minus tan three A sorry minus tan three A लिख सकते हैं। क्यों ऐसा लिख सकते हैं, इसका रीजन क्या हुआ कि देखिए ये, अच्छा यहाँ माइनस हट गया, तो ये वाला जो होता है ना एक्चुअल फार्मूला क्या होता है, one minus tan A tan B होता है, तो इसलिए इसके पहले माइनस लगा देंगे। तो अगर इस माइनस को लगा दें और इधर ला दें तो देखिए ये क्या हो जाएगा, दो बार टेन थ्री ए हो जाएगा और इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। अब देखिए जीरो कब पॉसिबल है टेन थ्री ए का मान, यहाँ पे जब हमारे पास टेन एन पाई होता हो। एन पाई का मतलब पाई की वैल्यू एक सौ अस्सी होती है, तो टेन एक सौ अस्सी की जगह पे आप तीन सौ साठ लिख लीजिए, एक सौ अस्सी का डबल, या फिर हम उसका तीन गुना कर लें, चार गुना कर लें, पांच गुना कर लें, कुछ भी कर लें। यानी हमारा जो थ्री ए की वैल्यू है ना, थ्री ए की जो वैल्यू है वो हमारा पाई भी हो सकता है, टू पाई भी हो सकता है, ऐसे कुछ भी हो सकता है। एन का मान वन रखेंगे तो दो, दो रखेंगे तीन, चार, और बहुत सारे मान हो सकते हैं। पाई का मतलब एक सौ है, देखिए ऐसे छोड़ देते हैं। ए का मान अगर निकालना हो तो एक पाई बाई थ्री हो जाएगा अगर ये लेंगे तो, अगर ये वाला लेंगे तो टू पाई बाई थ्री आ जाएगा। अगर हम और वैल्यू लेंगे तो और भी आगे वैल्यू ऐसे बढ़ती हुई चली जाएगी। तो pi by three, two pi by three, इसका जो सबसे आसान आंसर हमारे पास होगा वो क्या होगा, ये वाला होगा, जो दूसरा वाला ऑप्शन है। थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, अगर इसको पहले से आप इस फार्मूले के बारे में नहीं जानते टेन ए प्लस बी के बारे में, तो फिर आपको लगाने में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए मैंने बोला थ्योरी जरूर पढ़िए जो आपको बैच में दिया हुआ है, और यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, A B C are the interior angle of triangle A B C. अच्छा इसमें हमको लगता है क्वेश्चन छूट गया है कि क्या निकालना क्या है, सिंप्लीफाई what, तो वो चीज नहीं दिख रही है, तो उसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक्स की वैल्यू दिया है R sine A cos C, Y की वैल्यू दिया R sine A sine C Z। अच्छा ये तो पुराना क्वेश्चन है, ये तो सीजीएल में कई बार पूछा जा चुका है।
और सी आप जहाँ तक देख पा रहे हैं कि जो रेलवे में दो हज़ार इक्कीस बाईस में पूछा गया क्वेश्चन है वो कहीं ना कहीं SSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन है। अब तो इससे आपको फायदा होगा अगर SSC वाले क्वेश्चनों को भी आप लगाते हैं, जो नए क्वेश्चन अभी आए हैं एग्जाम में, तो वहाँ से आपको बहुत सारे फायदा मिलने वाला है, ठीक है, बहुत सारे फायदा आपको वहाँ पे मिलेगा। बताएंगे यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे, क्या करना चाहिए। देखिए ऐसे क्वेश्चनों में ये ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी वाले क्वेश्चन है, तो आइडेंटिटी वाले केस में हमारे पास क्या होगा कि हम बहुत ईजी तरीके से लगा सकते हैं आइडेंटिटी में कि आइडेंटिटी जब साइन और कॉस अगर आपको दिख जाए तो उस केस में क्या होता है, sine square theta plus cos square theta की वैल्यू वन होती है, तो उसका यूज करके हम लोग लगा सकते हैं इसमें। जैसे ये क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है कि यहाँ पे हमारे पास देखिए साइन है कॉस है, तो हम तीनों को जोड़ लेते हैं ऐसे। देखिए ऐसे जोड़ सकते हैं, एक्स स्क्वायर की value r square sine square A cos square C, ऐसे वाई स्क्वायर की value r square sine square A sine square C, Z square की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, सिर्फ r square cos square A दिया हुआ है। अगर इन तीनों को जोड़ लेते हैं तो देखिए एक तरफ हमारे पास एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर, यही पूछा गया है। स्क्वायर क्यों किया, क्योंकि पूछा ही गया था यही, ठीक है। सभी में आर कॉमन है, आर को कॉमन ले लीजिए एक साथ। अब देखिए यहाँ पे जो कॉमन मिल जाए, जैसे इन दोनों में हमारे पास साइन स्क्वायर ए कॉमन है, साइन स्क्वायर ए कॉमन है पहले दोनों वाले में, तो ये दोनों की वैल्यू वन हो जाएगी, sine square theta plus cos square theta. और सेम इसी तरीके से अगर इस वाले को भी जोड़ लेंगे इसके साथ, आर स्क्वायर इसमें भी कॉमन है, तो ये पूरी वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाती है, आर स्क्वायर इंटू में वन, यानी जो हमारा आंसर होगा वो क्या होगा, केवल आर स्क्वायर होगा। बताएंगे सभी लोगों, क्या ये रेड कलर विजिबल है आप लोगों को, दिखाई तो दे रहा है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एनटीपीसी दो हज़ार इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन और सीजीएल का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो मैंने अभी लास्ट क्वेश्चन में बताया था, ये जो पिछला क्वेश्चन था ये क्वेश्चन दोनों SSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो railway exam में आपको दो हज़ार इक्कीस और बाईस में देखने को मिले हैं। तो सीजीएल के अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते हैं तो आपके जो एग्जाम कंडक्ट करते हैं वो दोनों के सेम होते हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको एक जैसे ही दिखते हैं, एक पैटर्न में ही दिख रहे हैं। तो अब इसमें वैल्यू याद होना चाहिए तभी इस क्वेश्चन को लगा पाएंगे कि जैसे a plus B के जगह पे हम क्या वैल्यू रख लें जिससे कि रूट थ्री बाई टू आता है, तो ये सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है साइन, और कॉस में ये थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है। तो हम यहाँ से a plus B का मान निकाल लेंगे कि सिक्सटी डिग्री है और a minus B का मान निकाल लेंगे थर्टी डिग्री। यहाँ से a और b का मान आप निकाल सकते हैं। कैसे निकलता है मान? अगर a plus B a minus B दोनों दिया है और अगर हमको a का मान निकालना है तो इन दोनों को जोड़ के आधा कर लेते हैं। साठ तीस नब्बे का आधा कितना, पैंतालीस। और माइनस वाले का मान निकालना है तो दोनों को घटा के, यानी साठ में से तीस घटाएंगे तो तीस, तीस का आधा कितना होगा, पंद्रह हो जाएगा। तो पैंतालीस और पंद्रह, पैंतालीस पंद्रह कौन सा वाला, और डी वाला आंसर है, तो डी वाला आपका क्या होगा, राइट है, जो लोग डी बता रहे हैं। हाँ, लास्ट वाले क्वेश्चन में अगर डाउट है तो एक बार फिर से देख लेंगे। देखिए इसमें क्या होता है, अगर इसको पूरा अगर आप लिखते हैं तो मैं यहाँ लिख के बता देता हूँ इसमें क्या होगा। आर स्क्वायर हमने ले लिया कॉमन, देखिए अब सब जगह क्या बचेगा, यहाँ बचेगा sine square A cos square C sine square A sine square C plus cos square A. देखिए इन दोनों में अगर मैं कॉमन ले लूँ, पहले वाले में यहाँ से और ये दोनों कॉमन ले लें तो ये साइन स्क्वायर ए था, तो यहाँ क्या बचेगा cos square C plus sine square C, और प्लस में कॉस स्क्वायर ए हमारे पास अलग से था, तो इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, इसकी वैल्यू वन। फिर ये दोनों जो बचेंगे ना, इन दोनों की वैल्यू भी sine square theta plus cos square theta की वैल्यू वन होती है, जिससे पहले इसकी वन फिर ये दोनों बचे तो इसका वन, तो सिर्फ बचेगा आर स्क्वायर, इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, आर स्क्वायर. मैंने डायरेक्ट लिख दिया था। और ये तो कॉमन क्वेश्चन था, सिर्फ वैल्यू पुटिंग पे बेस्ड था, आसान क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लास्ट क्लास में जो ट्रिग्नोमेट्री की क्लास आपको दी गई थी तो वहां पे आपको ये बताया गया था कि साइन की वैल्यू कॉस के बराबर तब तभी हो सकती है जब दोनों कोणों का मान नब्बे डिग्री होना चाहिए। यानी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में ही हम क्या कर सकते हैं, ये चीज लिख सकते हैं कि साइन ए बराबर कॉस बी, या फिर टेन ए बराबर कॉट बी, या सेक ए बराबर कोसेक बी। ये तीनों तभी पॉसिबल है, तीनों तभी सही है जब हमारे पास ये दोनों एंगल जो दिए रहते हैं क्वेश्चन में वो दोनों कॉम्प्लीमेंट्री होने चाहिए। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब दोनों कोणों का योग नब्बे डिग्री होना चाहिए। तो देखिए ये साइन बराबर कॉस दिया है यहाँ पे, तो ये दोनों एंगल का मान नब्बे डिग्री होना चाहिए। तो एक बार जोड़ के देख लीजिए, three x minus twenty plus twenty minus three y बराबर में नाइन्टी, ये लिखेंगे। देखिए एक कोण ये वाला था, एक कोण ये वाला था, तो इन दोनों को एक तरफ सा, साथ में लिख लेते हैं। देखिए थ्री दोनों में है, एक्स थ्री कॉमन हो जाएगा, ये बीस एक बार प्लस में एक बार माइनस में ये कट जाएगा, बराबर में कितना बचेगा नाइन्टी डिग्री। तो x minus Y की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, थर्टी डिग्री। कौन सा ऑप्शन होगा, सी वाला आंसर सही होगा। हाँ, जो भी डाउट अगर आपको आते हैं वो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट अगर आपको मिलते हैं तो कमेंट करते रहिए।
बताइएगा सभी लोग। तो सभी लोग पहले तो वीडियो को लाइक करते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि डेली आपको क्लासेस, फ्री क्लासेस भी मिलते रहे एप्लीकेशन के अलावा, तो आप लोगों को वीडियो को शेयर करते रहना है, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन भी एक ट्रिग्नोमेट्री का बहुत यूनिक सा आइडेंटिटी वाला क्वेश्चन है। ये ए लिखा हुआ है, ए कॉस थीटा है, माइनस में बी साइन थीटा बराबर में सी। कभी भी अगर ऐसा क्वेश्चन मिल जाए, एक बार मैं यहाँ लिख देता हूँ ये कैसे काम करता है। ये, ये भी पुराना क्वेश्चन है सी जी एल का, और सी जी एल ने ऐसे कम से कम बीसों क्वेश्चन आ चुके हैं पहले से। A cos theta minus B sine theta बराबर सी, और A sine theta plus B cos theta बराबर में हमने मान लिया एक्स। इसमें ये कैसे काम करता है इसको समझिएगा। जो कॉस के साथ वाला कोएफिशिएंट होगा वो दूसरे में साइन के साथ होगा, और जो साइन के साथ वाला कोएफिशिएंट होगा वो दूसरे में कॉस के साथ होगा, और यहाँ दोनों जगह अलग अलग न्यूमेरिकल वैल्यू दी होगी। तो ऐसे केस में जो ये न्यूमेरिकल वैल्यू होते हैं ना, इन्हीं दोनों के स्क्वायर का सम जो होता है इन दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। बस ये रिलेशन बनता है। लेकिन हमको पूछा गया था इस x का मान, तो ये आ जाएगा A square plus B square minus C square बराबर एक्स स्क्वायर। तो x की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस रूट में A square plus B square minus C square, ये वाली वैल्यू हो जाएगी। और c जिसमें माइनस में है वो कौन सा वाला ऑप्शन है, बी वाला आंसर है। सी जिसमें माइनस में है वो कौन सा वाला, बी वाला है। ये चीज ध्यान रखनी है। जैसे अगर ए कॉस के साथ दिया है तो दूसरे वाले में ए साइन के साथ होगा, अगर बी साइन के साथ दिया दूसरे वाले में कॉस का, एक में प्लस एक में माइनस। इधर भी कोई न्यूमेरिकल वैल्यू हो सकती है, ऐसा जरूर नहीं कि यहाँ पे सी और एक्स वाई जेड कुछ दे, तो नंबर में भी दे देता कि यहाँ तीन यहाँ चार, तो यहाँ चार यहाँ तीन, तो फिर यहाँ पे पाँच, यहाँ पे कुछ पूछ लिया, तो वो वहां पे भी ये काम करता है पूरी तरीके से। नेक्स्ट, अच्छा ये भी क्वेश्चन सी जी एल का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है, दो हज़ार तेरह में, चौदह में, पंद्रह में, सोलह तक पूछा गया था इसको। और ये बार बार ऐसे क्वेश्चनों का तो आंसर भी आपके माइंड में मतलब फिक्स हो जाना चाहिए कैसे ये बनता है, कहाँ से निकलता है। और इसका आंसर तो मैं देख के ही बता दूंगा कि क्या आंसर आने वाला है। हाँ ऊपर में प्लस होगा ना, प्लस वाला दिया तो one plus tan theta by two, one minus tan theta by two, यही आंसर हमारे पास आता है। लेकिन होता क्या है, कैसे सॉल्व होता है, अगर वो सॉल्व करना चाहते हैं तो इस वन के जगह पे इसका प्रोसेस क्या होता है। देखिए एक एक चीज और भी इसमें कर सकते हैं कि आप अगर इसमें टाइम बचाना चाहते हैं तो थीटा के जगह पे कोई वैल्यू रख सकते हैं, और ऑप्शन में लेकिन सभी ऑप्शन को चेक करना पड़ेगा। और अगर मान लीजिए ऐसा वैल्यू नहीं रखना चाहते हैं तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, हाँ उस केस में आप क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे हम ट्रिपलेट वाली वैल्यू भी रख सकते हैं। अगर सॉल्व करना चाहें तो इस वन को जो हम लिख सकते हैं ऐसे sec square theta minus tan square theta, और पहले से सेक थीटा है और प्लस टेन थीटा है। नीचे में हमारे पास भी आएगा वही sec square theta minus tan square theta, one की वैल्यू ये होती है, और प्लस में सेक थीटा माइनस में टेन थीटा। देखिए इसमें क्या होगा कि ऊपर में भी हम sec theta plus tan theta यहाँ पे भी है और यहाँ सेक थीटा माइनस, यहाँ भी sec theta plus tan theta आएगा। तो अगर मैं कॉमन ले लूंगा sec theta plus tan theta, तो इधर बचेगा क्या, ऊपर में सेक थीटा स्क्वायर नहीं, sec theta minus tan theta plus one. ऐसे नीचे में हमारे पास क्या होगा, sec theta minus tan theta common हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा भी वही sec theta minus tan theta plus one, और ये वाले कट जाते हैं। तो यही हमारा आंसर इसका बचता है, sec theta plus tan theta. ये भी कभी कभी ऑप्शन में दिया जाता है, प्लस माइनस में टेन थीटा। अब इसको आप फिर से बदल दीजिए कि इसमें हम कॉस से भाग देते हैं, साइन से देते हैं, टेन को बदल लें तो one plus tan A theta by two और one minus tan theta by two. इसके अलावा भी आता है, इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं tan forty five plus theta और बाई टू, उसके हिसाब से भी हम लगा सकते हैं इसको, मतलब ये भी हमारे पास आंसर में मिल सकता है। फिर इसमें हम टेन ए प्लस बी का फार्मूला लगाते हैं कि टेन पैंतालीस plus tan theta by two, फिर वन माइनस टेन पैंतालीस टेन थीटा बाई टू, ठीक है, इस तरीके से। तो ये वाला वन बन जाता है, one plus tan theta by two और one minus tan theta by two, ठीक है। तो ये कभी कभी ऐसा ही पूछ लेता है, tan theta plus five by two theta by two, ये भी आंसर हो सकता है, ये भी आंसर हो सकता है, और साइन कॉस में भी आंसर बन सकता है अगर इसको आप बदल दें तो, वो भी आंसर में दिया जाता है। मतलब कई बार कई तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसके सभी आंसरों को आपको माइंड में रखना पड़ेगा और आंसर के साथ साथ आपको लगाने भी आना चाहिए कैसे ये सॉल्व होता है। नेक्स्ट, अब जैसे ये दिया four cos pi by six minus alpha, तो इसको आप चाहें तो पाई बाई सिक्स को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, थोड़ा इजी करने के लिए, ये थर्टी डिग्री हो जाएगा और ये वाला सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। तो four cos sixty minus alpha और साइन, अच्छा सिक्सटी नहीं है, ये क्या है, थर्टी है, थर्टी माइनस अल्फा और साइन सिक्सटी माइनस अल्फा। अब देखिए इन दोनों को सॉल्व करना होगा। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, अगर कुछ भी नहीं मिलता तो हमारे पास क्या तरीका हो सकता है कि a cos A minus B का फार्मूला लगा ले, साइन ए माइनस बी का फार्मूला लगा ले और फिर उनको सॉल्व करें, ठीक है। या तो अगर किसी को डायरेक्ट पता है कि four cos thirty minus alpha sine sixty minus alpha यानी साइन ए प्लस बी या ए माइनस बी का जो फार्मूला होता है वो कैसे लगता है, तो वहां से भी आप निकाल सकते हैं। तो कितने लोग इसको लगाना चाहेंगे और बताएंगे मुझे, ठीक है। अगर आप फार्मूला लगाते हैं तो देखिए कॉस ए माइनस बी का फार्मूला क्या होता है, कॉस ए कॉस बी और साइन ए साइन बी, ठीक है, प्लस में होता है माइनस वाले में, और साइन ए माइनस बी तो बताया था साइन ए कॉस बी और फिर कॉस ए साइन बी, इसके हिसाब से हम लोग लगाते हैं। तो बताएंगे आपको, मुझे ही बताना होगा, मैं ही लगा देता हूँ, ठीक है। कॉस वाले में देखिए क्या होता है कि जब कॉस में माइनस में रहता है, फोर को यहीं छोड़ देते हैं, इसके बाद हम इसको लगाते हैं। देखिए कॉस थर्टी और कॉस अल्फा, प्लस में हो जाएगा साइन थर्टी और साइन अल्फा, ये इसका हो जाएगा। ऐसे ही दूसरा वाला क्या होगा, साइन सिक्सटी और कॉस अल्फा, फिर माइनस में हो जाता है कॉस सिक्सटी साइन अल्फा, इस तरीके से ये बन जाएगा। मतलब ये कॉस ए माइनस बी का फार्मूला है, मैं फार्मूला अलग से भी लिख दूंगा अभी आपको, ऐसे तो बताया गया थ्योरी में। तो कॉस थर्टी की वैल्यू होती है root three by two cos alpha, sine thirty की value one by two sine alpha. दूसरे वाले में देखिए साइन सिक्सटी की वैल्यू होता है root three by two cos alpha और यहाँ पे कॉस की value one by two sine alpha. अब देखिए कि ये ए प्लस बी बन रहा है, ये ए माइनस बी बन रहा है, तो यहाँ से क्या बन के आ जाएगा, a plus b a minus b, मतलब इन दोनों का गुणा कर सकते हैं। इसका इसमें गुणा होगा तो देखिए कितना आ जाएगा, three by four cos square alpha, और इनका इनमें गुणा होगा तो माइनस में one by four sine square alpha. ये चार से चार ये कट जाएगा, तो हमारे पास ओवरऑल क्या बच के आया, थ्री कॉस स्क्वायर अल्फा और माइनस में साइन स्क्वायर अल्फा। अब देखिए साइन में आंसर चाहिए कि कॉस में चाहिए, देखिए आंसर साइन में ही लिखा हुआ है, तो इसको भी हम बदल देंगे one minus sine square alpha में, और माइनस में साइन स्क्वायर अल्फा हमारे पास पहले से है, तो थ्री माइनस में तीन और तीन मिलके कितना हो जाएगा, फोर साइन स्क्वायर अल्फा आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। Three minus four sine square alpha, कौन सा वाला हो जाएगा, डी वाला आंसर क्या होगा, सही होगा। अच्छा, तो ये तो पूरा फार्मूला के बेस पे हो गया। अगर आप इसको चाहें तो वैल्यू पुटिंग से भी लगा सकते हैं। इस अल्फा की वैल्यू आप अपने मर्जी से ऐसा रखिए, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी कि ये थर्टी है तो थर्टी से छोटा मान भी हमको रखना पड़ेगा, ठीक है, उसके हिसाब से हमको करना पड़ेगा। अल्फा की वैल्यू हम क्या रख सकते हैं, मान लीजिए हमने जीरो रख दिया यहाँ पे, तो जीरो रखना सबसे आसान है कि जीरो रख दिया जीरो रख दिया, तो यहाँ से कॉस थर्टी, ये हमारे पास कितना आ जाएगा, थर्टी है, तो फोर कॉस थर्टी की value root three by two, और यहाँ से हमारे पास साइन सिक्सटी है तो साइन सिक्सटी की वैल्यू भी रूट थ्री बाई टू। अब ये देखिए हमारे पास चार से चार कट गया, यहाँ पे तीन आना चाहिए, तो ऑप्शन में जीरो रखने पे तीन किस में आएगा वो चीज़ हमको ढूंढना पड़ेगा। जैसे मैं बताता हूँ, देखिए ये तो हो गया पूरा प्रोसेस कि कैसे सॉल्व करेंगे। अब एग्जाम में अगर आप डायरेक्ट आंसर चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे वो देखिए कि इस अल्फा के जगह पे हमने एक वैल्यू सोच लिया कि जीरो रख लेते हैं, बड़ा वैल्यू तो रखेंगे नहीं, इसी से छोटा है तो तो यहाँ पे देखिए हमने जीरो रख दिया, जीरो डिग्री, और यहाँ पे जीरो डिग्री रख दिया, तो यहाँ से हम कॉस की वैल्यू रख दिए cos sixty degree sorry thirty degree and sine sixty degree. तो कॉस थर्टी की वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू, और साइन की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ से इसकी वैल्यू तीन आ गया। अब जीरो किस में रख सकते हैं, देखिए जीरो रख सकते हैं हम इसमें। अगर मैं यहाँ जीरो रख दूं तो साइन जीरो का मान क्या होता है, जीरो होता है। ये साइन जीरो का मान हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा। ये इसमें भी तीन आ गया। अब यहाँ पे अगर हम रखेंगे तो देखिए ये ये भी हमारे पास क्या बच जाएगा, तीन बच जाएगा, और यहाँ पे भी बन जाएगा हमारे पास जीरो और यहाँ पे भी रख देंगे, अच्छा हर जगह वैल्यू फिर तीन आ जाएगी, फिर ऑप्शन डिसाइड नहीं कर पाएंगे, तो वैल्यू चेंज कर लेते हैं। ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर जीरो में दिक्कत आ रही है तो अगर, लेकिन अगर नाइन्टी भी रखते हैं तो नाइन्टी से हमारा एलिमिनेट हो सकता है कि ये वन हो जाएगा तो ये चार हो जाएगा, और यहाँ पे नाइन्टी अगर रख देंगे तो ये हमारे पास वन हो के सात हो जाएगा, यहाँ नाइन्टी रख देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। हाँ तो नाइन्टी वाले से रख सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, जब यहाँ नाइन्टी रखेंगे आप वैल्यू, अगर नाइन्टी डिग्री रखते हैं तो नाइन्टी डिग्री में हमारे पास क्या होगा, ये माइनस में आएगा, ये माइनस में आएगा, तो उस माइनस वाले की वैल्यू के हिसाब से आंसर निकालना होगा, क्योंकि यहाँ पे फिर माइनस में आंसर दिखेगा जो उसके बराबर होगा। या कोई और वैल्यू भी रख सकते हैं, लेकिन और वैल्यू रखेंगे तो वैल्यू छोटी हो जाएगी, और छोटी हो जाएगी तो फिर प्रॉब्लम आएगी आपको, ठीक है, क्योंकि आप पंद्रह और बीस इस सब की वैल्यू तो निकाल नहीं सकते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि टेन थीटा की वैल्यू दिया है और sec theta minus tan theta की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे निकलेगा ये, कितने लोगों से पूछा, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मतलब जो मैं क्वेश्चन देख पा रहा हूँ ये सारे प्रीवियस ईयर है। ये दो हज़ार तेरह में पूछा गया था एक बार, और उसके बाद इसको दो हज़ार अठारह में दोबारा रिपीट करके पूछा गया था रेलवे के एग्जाम में, सीजीएल के एग्जाम में, और ये क्वेश्चन फिर से पूछा गया। सीडीएस में भी एक बार क्वेश्चन ये आया था, सेम क्वेश्चन सेम डेटा के साथ है कि दोनों आंसर इसके चाहिए कि दोनों पॉसिबल आंसर क्या क्या हो सकते हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं कि टेन थीटा की वैल्यू अगर हमारे पास दिया हुआ है, अच्छा इसमें x के और थीटा के बारे में कुछ दिया नहीं, इसको इसमें गुणा कर लेंगे तो ये four x square minus one upon में फोर एक्स दिया हुआ है। तो ये होता है परपेंडिकुलर और ये होता है बेस। अगर ट्रायंगल के हिसाब से देखें तो परपेंडिकुलर ये अगर मान लेते हैं कि four x square minus one है, ये फोर एक्स है, तो ये four x square plus one हो जाएगा। और हमसे पूछा क्या गया है, sec theta minus tan theta की वैल्यू। तो टेन थीटा की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी हमारे पास क्या है, four x square minus one upon में फोर एक्स, और ये माइनस साइन के साथ है। और सेक की वैल्यू अगर यहाँ से निकालनी हो, सेक की वैल्यू, तो ये क्या होगा, हाइपोटेनस बाई बेस। हाइपोटेनस कितना है, four x square plus one बटे में फोर एक्स। अब देखिए यहाँ से क्या होगा कि अगर इनको सॉल्व करेंगे, four x square plus one minus four x square और ये प्लस वन हो जाएगा और नीचे में फोर एक्स है, तो ये दोनों कट जाएंगे और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि दो बटे में फोर एक्स आ गया, यानी कि दो से कट जाएगा तो वन बाई टू एक्स होगा, वन बाई कितना होगा, टू एक्स होगा। तो एक आंसर तो हमको दिख गया कि वन बाई टू एक्स हमारे पास ये भी दिख गया, वन बाई टू एक्स यहाँ भी आ गया और वन बाई टू एक्स यहाँ भी आ गया, ये वाला गलत हो गया, एक आंसर मिल गया। दूसरा आंसर के बारे में भी निकालना होगा कि क्या और भी आंसर पॉसिबल है इसमें, कि किसी और वैल्यू को हम ले सकते हैं। तो इस केस में हम क्या करते हैं, ये कैसे सोचेंगे इसको, देखिए एक तो आंसर हमने निकाल लिया एक बेसिक तरीके से, जो रेशियो एंड ट्रिग्नोमेट्री रेशियो का तरीका था। आइए दूसरी वैल्यू सोचते हैं।
कि दूसरा कैसे निकालेंगे। अगर आपको कुछ भी नहीं आता तो आप वैल्यू पुटिंग का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है, वैल्यू पुटिंग का यूज़ भी करके यहाँ से निकाल सकते हैं क्या वैल्यू हमारे पास मिलने वाला है। अगर दूसरा तरीका अगर हम देखें, अगर इस यहाँ पे अगर इसको हम रेशियोज मेथड से ना लगाएं, अगर इसको डायरेक्ट हम इसी तरीके से सॉल्व करें कि tan theta की वैल्यू हमारे पास x minus one by four x दिया हुआ है और इसकी वैल्यू हमारे पास क्या दिया, sec theta minus tan theta की वैल्यू हमको निकालनी है। तो tan की जो वैल्यू होगी इसके हिसाब से अगर देखेंगे कि tan बराबर हमारे पास है, tan theta बराबर x minus one by four x दिया हुआ है, ठीक है, x minus x minus one by four x दिया हुआ है। अच्छा, दोनों के केस में अगर हम यहाँ से sec की वैल्यू निकालेंगे और tan की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। एक तो हमारे पास टू एक्स बनेगा, एक वन बाई टू एक्स बनेगा, दोनों क्योंकि एक दूसरे के क्या होंगे, रेसिप्रोकल हो जाएंगे। क्योंकि यहाँ से अगर हम माइनस वाले की वैल्यू निकालना है तो प्लस की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, क्योंकि दोनों पॉसिबिलिटी बनती है सेक वाले tan वाले के केस में। तो यहाँ पे अगर देखेंगे, देखिए ये हमारे पास क्या है, x minus one by four x है, और अगर यहाँ से अगर हम tan की वैल्यू यहाँ रख लेते हैं x minus one by four x, और साथ में अगर हम सेक की वैल्यू यहाँ से निकालने की कोशिश करिए, अगर कोई वैल्यू हम रख लेते हैं, जैसे अगर हमको यहाँ रखना है x यहाँ पे मैंने वन रख लिया, टू रख लिया, थ्री रख लिया, कोई भी वैल्यू अपनी मर्जी से ले लीजिए, अगर उसके हिसाब से सॉल्व करते हैं तो अगर x की वैल्यू हमने ले लिया कि मान लीजिए वन, तो वन के हिसाब से देखिए one minus one upon four आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास चार, और ये चला गया तीन बटे में चार आ गया अगर वन के हिसाब से देखें तो। तो इसके हिसाब से जो ट्रायंगल बनेगा हमारे पास तीन चार और क्या बनेगा, पाँच बन जाएगा। तो अब यहाँ से सेक की वैल्यू अगर देखेंगे, अगर ध्यान से देखें सेक की वैल्यू कितनी आएगी, पाँच बटे चार, और tan की वैल्यू अगर यहीं से निकाल लेते हैं, पूरी वैल्यू ना रखें तो ये तीन बटे चार तो हमने कर ही लिया है सॉल्व, तो ये वाली वैल्यू दो बटे चार आ जाएगी, दो बटे चार मतलब एक बटा दो पॉसिबल होगी। अब एक बटा दो वैल्यू हमारे पास इसकी वैल्यू आई है, और हम यहाँ पे अगर वन रख देते हैं, देखिए यहाँ पे हमारे पास कितना हो जाएगा, एक वैल्यू हमारे पास वन बाई टू और एक वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। एक वैल्यू ये तो वैसे ही गलत था तो इसमें हम चेक ही नहीं करेंगे। यहाँ पे भी वन बाई टू, देखिए अब आंसर क्या हो गया, मिसमैच होने लगा कि वन पे रखने पे हमारे पास दो दो आंसर मैच कर जा रहे हैं। तो दो दो आंसर मैच कर जाए तो आप वैल्यू चेंज कर लेंगे। जैसे यहाँ पे एक्स पे हम क्या करेंगे कि अलग वैल्यू रख लेंगे, अलग वैल्यू मतलब कि हम वन के जगह पे टू रख सकते हैं, क्या रख सकते हैं, टू रख सकते हैं, या थ्री रख सकते हैं, फोर भी रख सकते हैं, और नहीं तो कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू हम रख के निकाल सकते हैं, बस आंसर हमारा मैच नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर x की वैल्यू हमने क्या रख दिया, दो रख दिया। अब दो रखेंगे देखिए क्या होगा, दो माइनस में एक बटे में आठ आ जाएगा। तो आठ दूना सोलह और ये पंद्रह बटे में आठ बन जाएगा, और पंद्रह बटे आठ बनेगा तो हमारा नया ट्रायंगल बन के आएगा कि ये पंद्रह है, ये आठ है, तो ये सत्रह हो जाएगा। अब इसके हिसाब से आपको वैल्यू निकालनी है और बताना है ये कौन सा वाला होगा, क्या माइनस में आंसर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, जल्दी से कमेंट करके बताइए। अब देखिए मैंने सारा चीज़ बता दिया, अब आपको ट्राई करना है और बताना है क्या वाला आंसर होगा। जल्दी से करिए, कितना आएगा, नहीं लगा पाएंगे, ऐसा कैसे होगा? देखिए इतना टाइम तो नहीं लगा सकता। ओवरऑल बस इतना जानिए, देखिए ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है, इसके दोनों आंसर हो जाते हैं, ठीक है, एक्स में भी आता है और वन बाई टू एक्स में आता है। ये होता क्यों है, क्योंकि जब हम इसको इस फार्मूले से अगर लगाएंगे कि sec square theta minus tan square theta बराबर वन, और यहाँ से अगर मैं सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालूंगा one plus tan square theta के साथ, तो ये दोनों आंसर मांगना चाह रहा है आपसे, ठीक है। वैसे तो कभी कभी ऑप्शन में टू एक्स या वन बाई टू एक्स देगा तो भी हम कर सकते हैं, लेकिन ये दोनों मांगता है तो ये प्लस माइनस रूट में आ जाता है वन प्लस टेन स्क्वायर, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाता है। इसलिए माइनस वाला भी आपको लेना पड़ेगा अगर माइनस वाला दिया हुआ तो। तो हम अगर माइनस वाला भी आंसर में मांग रहा है, इसका मतलब हम ये वाला आंसर कर लेंगे, ठीक है, ये वाला। अच्छा ये दोनों ऑप्शन सेम ही हो गया है, तो दोनों ऑप्शन तो सेम ही है, तो दोनों ही सही है। यहाँ पे मिसप्रिंट है ऑप्शन में, लेकिन दोनों ऑप्शन जब सेम रखा गया तो माइनस टू एक्स और वन बाई टू एक्स दोनों आएंगे, ठीक है, क्योंकि एक बार हम रेसिप्रोकल करेंगे तो माइनस टू एक्स भी सही है हमारा और वन बाई टू एक्स मतलब दोनों वैल्यू पॉसिबल होगा, क्योंकि जब द्विघात समीकरण होता है तो हमारे पास कितने आंसर आते हैं, दो आंसर आते हैं, एक प्लस में एक माइनस में आता है। तो एक ये वाला हो जाएगा, एक ये वाला हो जाएगा, दोनों पॉसिबल है जिस तरीके से हमने लगाया था। और लगाने का वही अप्रोच होगा कि आप इसको ट्रिपलेट में रखिए, या तो डायरेक्ट रखिए या तो इनकी वैल्यू के साथ रखिए, और दोनों वैल्यू लेकर रखना पड़ेगा, माइनस वाला भी प्लस वाला भी। नेक्स्ट देखिए क्या हमारे पास वन प्लस टेन पंद्रह और कॉट पंद्रह, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। इजी मतलब कॉमन क्वेश्चन है। कॉमन क्वेश्चन का मतलब कि अगर आप चाहें तो इस वाले को हम टेन पंद्रह भी लिख सकते हैं। अब ये टेन टेन गुणा हो जाएगा तो वन प्लस टेन स्क्वायर पंद्रह हो जाएगा, और वन प्लस टेन स्क्वायर पंद्रह का मतलब ये हो जाएगा सेक स्क्वायर पंद्रह हो जाएगा। ये तो हमारे हिसाब से बहुत ईजी है, इसमें तो कुछ करना नहीं था। तो कुछ अच्छे क्वेश्चन भी हैं तो कुछ बेसिक क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन भी अभी थोड़ा देर पहले मैंने बताया था कि कैसे लगाते हैं अलजेब्रा वाले तरीके से, तो क्या इसका आंसर निकाल सकते हैं आप लोग? ये वही वाला फार्मूला बेस पे है।
फार्मूला बेस का मतलब वही कॉमन जो हमने क्वेश्चन लगाया था लास्ट, उसी बेस पे क्वेश्चन है। जैसे कैसे करेंगे इसको, अगर मैं स्क्वायर कर लूँ दोनों तरफ का, ये एक नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इसको स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, माइनस में नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इधर में क्या आ जाएगा, कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस में कॉट स्क्वायर थीटा, दोनों में नाइन कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा nine x square minus one by x square, और इधर में इसकी वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। अच्छा यही पूछा हुआ है, यही पूछा है तो यहाँ तो सीधा आंसर बना गया, मतलब ये भी बेसिक लेवल वाला था, एकदम इजी वाला क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट, कॉट इनवर्स माइनस और minus one by root three का मान निकालना है, तो क्या होगा इसका आंसर बताएंगे सभी लोग, कितना आएगा अगर हम करें तो। कॉट इनवर्स माइनस में वन बाई रूट थ्री दिया हुआ है तो कितना होगा कॉट इनवर्स। देखिए इनवर्स अगर देखा जाए तो ये टेंथ लेवल तक नहीं आता है इनवर्स वाले क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री में, लेकिन आपके एनटीपीसी में पूछा गया है इनवर्स, अगर आपको पढ़ाया नहीं गया इस बार, पता नहीं कैसे क्वेश्चन दिया गया है। कॉट इनवर्स का मतलब इसको हम बदलें तो इसको टेन लिख सकते हैं, जैसे टेन इनवर्स कॉट में कॉट इनवर्स टेन में बदल जाता है, फिर माइनस में वन बाई रूट थ्री। अब ये minus one by root three tan में किस पे मान होता है, देखिए वन बाई रूट थ्री होता है हमारे पास, अगर नॉर्मली देखें तो टेन हमारे पास किस में आता है, थर्टी डिग्री में आता है, ठीक है, टेन थर्टी डिग्री में। और दूसरा हमारे पास क्या था, एक सौ पचास डिग्री में, तो हमारा आंसर जो होगा वो टेन एक सौ पचास डिग्री है। कितना है, टेन एक सौ पचास डिग्री में। और एक सौ पचास डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, पाई बाई सिक्स जो होता है हमारा कितना होता है, तीस डिग्री, और इसमें किससे गुणा कर लेंगे, पाँच से, five by six, five pi by six आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर इनवर्स जानते हैं तब तो बहुत ईजी है। एक और क्वेश्चन जो कहीं ना कहीं फिर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिया गया है SSC के एग्जाम से, और क्वेश्चन क्या देख पा रहे हैं, four sine square theta plus five cos square theta की मिनिमम वैल्यू निकालनी है ट्रिग्नोमेट्री में। ट्रिग्नोमेट्री में अगर दोनों साइन और कॉस दिया हुआ है तो मिनिमम वैल्यू निकालना हो तो जो छोटा वाला नंबर है वही आंसर हो जाता है हमारा। ये सबसे आसान तरीका है इसको लगाने का। अगर मैक्सिमम पूछता तो आंसर क्या आता, पाँच आता। अगर मैं ऐसे लिख दूं कहीं पर कि nine sine square theta plus twenty four cos square theta, और हम बोले मिनिमम वैल्यू क्या होगी तो आपको नाइन बताना है, और मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी तो आपको बताना है चौबीस। कहीं ऐसा लिखा हुआ three sine square theta plus two cos square theta, ये साइन कॉस के साथ ही होगा, तो मिनिमम वैल्यू पूछेगा तो दो और मैक्सिमम पूछेगा तो तीन। ये बहुत आसान सा तरीका है ऐसे क्वेश्चनों को लगाने का, ठीक है।
नेक्स्ट, चौवन डिग्री को आपको क्या करना है, पाई में लिखना है। तो कोई भी डिग्री को कभी भी पाई में अगर बदलना हो तो देखिए एक बार पाई से गुणा कर लीजिए, एक बार एक सौ अस्सी से भाग दे दीजिए, क्योंकि ये दोनों एक ही चीज़ है, इसका इसका मान सेम है, बस इसको सॉल्व कर लेना आपको, जिससे कट जाए। जैसे नौ से छः बार में, नौ से दो बार में, दो से और कट जाएगा तीन बार में, दो से दस बार में, तो three pi by ten, three pi by ten आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा। इजी है। चलिए तो एक का क्वेश्चन आप लोग भी लगा के बताएंगे जल्दी से, इस क्वेश्चन का आंसर कितना होगा बताइए, कितना आएगा आंसर। थीटा की वैल्यू अगर जीरो ले लिया जाए यहाँ पे, वन हो जाएगा, दो दो चार दो, दो दो चार दो, दो दो दो, हाँ तो इजी है, तो आसानी से कर सकते हैं, बताएंगे मुझे। हाँ वैल्यू पुटिंग से सबसे आसान तरीके से ही बनेगा हमारे हिसाब से, बाकी तो दूसरे तरीके से अगर लगाएंगे तो इसमें टाइम लग जाएगा आपको। जैसे बेसिक फार्मूला यूज़ तो नहीं करना चाहिए। अगर मैं थीटा की वैल्यू हमने जीरो डिग्री ले लिया तो जैसे ही जीरो ले लेंगे ना, इसका जीरो वैल्यू, तो ये वन हो जाएगा। देखिए कितना बन जाएगा ये टू प्लस रूट में ये दो और दो मिलके चार हो जाएगा, फिर ये दो बाहर आ जाएगा यहाँ रूट से, तो ये दो और बाहर में दो आ जाएगा। अब दो के मल्टीप्लिकेशन में चाहिए, देखिए अब थीटा की वैल्यू अगर जीरो रखें तो यहाँ वन आएगा, यहाँ वन आएगा, यहाँ दो आएगा, यहाँ जीरो आएगा, तो कौन सा वाला ऑप्शन हो जाएगा, सी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। वैल्यू पुटिंग। नंबर को रेडियन में कैसे बदलेंगे आप, एंगल को ही तो बदला जाता है रेडियन, एंगल का ही दूसरा रूप है रेडियन, और इसमें एंगल बेस पे। लीजिए फिर से इनवर्स आपको मिल गया, फिर से इनवर्स वाले क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं। बताइएगा हमको सभी लोग क्या आएगा इसका आंसर। इनवर्स वाले क्वेश्चनों को लगाएंगे, देखिए अंदर में इनवर्स दिया है और उसके बाद तो ऐसे क्वेश्चनों में देखिए हम क्या कर सकते हैं, ट्रिपलेट का यूज करते हैं, जो हमारे पास ट्रायंगल में ट्रिपलेट यूज करते हैं ना, वही ट्रिपलेट का यूज करके इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, बताइएगा सभी लोग, एक बार ट्राई करिए, बताइए कितना आएगा।
देखिए इसका मतलब क्या होता है पहले तो ये समझिए। अगर कहीं लिखा है कॉस इनवर्स तीन बटे पाँच, इसका मतलब है कि कॉस थीटा की वैल्यू तीन बटे पाँच है, ठीक है। इससे हम ट्रायंगल बना सकते हैं कि ये तीन है, ये पाँच है, ये चार होगा। अब यहाँ से हम कोई वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर कहीं लिखा है टेन इनवर्स पाँच बटे बारह, इसका मतलब टेन थीटा की वैल्यू हम यहाँ से लिख सकते हैं पाँच बटे बारह। इसके हिसाब से हम क्या कर सकते हैं, अच्छा टेन अलग अलग मान लीजिए, इसको थीटा वन मान लीजिए, इसको थीटा टू, ठीक है, जिससे एंगल गड़बड़ ना हो। पाँच बारह तेरह ये बन सकता है। और इस पूरे को अगर हम एक एंगल मान लें, इस पूरे को जो एंगल यहाँ पे मान लीजिए थीटा वन मान लेते हैं और इसको हम पूरे को थीटा टू माने थे, क्योंकि इसका हमने वैल्यू माना था कि इसके बराबर में क्या है थीटा वन, इसके बराबर में हमने माना था थीटा टू, इसके हिसाब से ये हमारे पास आया। तो अगर ये थीटा वन है तो ये कितना हो जाएगा साइन थीटा वन, और ये हो जाएगा कॉस थीटा टू हो जाएगा अगर इसको टू माने हैं तो। अब देखिए अगर यहाँ से कॉस थीटा वन की वैल्यू तीन बटे पाँच तो साइन की वैल्यू चार बटे पाँच आ जाएगी, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी चार बटे पाँच। और इस वाले में कॉस की वैल्यू अगर यहाँ से कॉस का निकालेंगे कि एंगल क्या है थीटा टू वाला है, तो बारह बटे में तेरह हो जाएगा। तो नीचे में आ जाएगा तेरह बचे पैंसठ, ये बावन और ये साठ, तो छः पाँच ग्यारह, एक सौ बारह बटे में पैंसठ, एक सौ बारह बटे में पैंसठ, ये क्या होगा आंसर हो जाएगा। अगर ये समझ में नहीं आया तो फिर से बताइए, मैं बताता हूँ। अगर अभी भी किसी को डाउट है तो एक बार फिर से हम लोग देख सकते हैं। चलिए फिर से मैं बता देता हूँ। इनवर्स देखिए सिलेबस का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन आपके एग्जाम में पूछा गया है तो इसको पढ़ाऊंगा मैं क्लास में, ठीक है। इनवर्स अगर कोई क्वेश्चन आ गया तो कैसे हम लोग करेंगे, क्योंकि टेंथ तक तो इनवर्स नहीं है। हमने क्या किया, कॉस इनवर्स पाँच तीन बटा पाँच को हमने मान लिया कि ये एक्स है सपोज करिए, तो कॉस एक्स की जो वैल्यू है वो हमारे पास कितनी हो जाएगी तीन बटे पाँच, ठीक है। एक वैल्यू हमारे पास ये मिल गई। ऐसे हमने क्या मान लिया कि tan inverse पाँच बटे बारह की वैल्यू हमने y मान लिया, तो tan y की वैल्यू पाँच बटे बारह आ गई। अब देखिए इस पूरे को x माने हैं, इसको y माने हैं, तो ये क्या हो जाएगा sin x और ये हो जाएगा cos y। अब यहाँ से अगर साइन cos x है तो यहाँ से sin x की वैल्यू निकाल सकते हैं हम लोग। इस वाले से तीन है, ये पाँच है, तो ये चार होगा, तो ये चार बटे में पाँच हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेनस है। जब दूसरे वाले में cos की वैल्यू यहाँ से निकालनी है तो ये ट्रायंगल बनाएंगे, पाँच है, ये बारह है और ये तेरह है, तो पाँच बारह तेरह के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ में हमारे पास कितना आ जाएगा, कॉस की वैल्यू बारह बटे में तेरह है, इसलिए आया था एक सौ बारह बटे में पैंसठ, ठीक है, जो हमने सॉल्व किया था अभी थोड़ा देर पहले। हाँ, कोई भी एंगल मान के उसको लगा सकते हैं। तेईस number, cos alpha plus beta बराबर जीरो और साइन अल्फा माइनस बीटा। अब देखिए ये जीरो कब होता है, आप बताइएगा ये जीरो कब होता है? ये जीरो होता है कॉस में, कब होता है? कॉस जीरो वाले वैल्यू पे, सॉरी जीरो नहीं, हमने गलत लिख दिया यहाँ पे, कॉस नाइन्टी पे होता है ना, कॉस नाइन्टी पे क्या होता है, जीरो मान होता है। तो अल्फा प्लस बीटा का मान नाइन्टी डिग्री आ गया। पूछा क्या है हमसे, साइन अल्फा माइनस बीटा का मान पूछा है। अब चाहे तो हम यहाँ पे वैल्यू पुटिंग भी रख सकते थे कि इस अल्फा की वैल्यू नाइन्टी रख दें और इसकी वैल्यू जीरो रख दें। देखिए नब्बे और जीरो मिल के हमारे पास कितना हो जाएगा, नाइन्टी, तो कॉस नाइन्टी की वैल्यू हमारे पास जीरो आ जाएगी, ठीक है। वही वैल्यू यहाँ पे भी रख सकते थे साइन, लेकिन तो भी हम इसको बेसिक तरीके से बताते हैं। हमको आंसर जो दिया है ना वो अल्फा बीटा दोनों में है, ओके ठीक है। तो क्यों ना हम इसको ऐसे बदल लेते हैं कि अगर बीटा बराबर हम चाहें तो नाइन्टी माइनस अल्फा लिख सकते हैं। तो यहाँ हमने लिखा साइन अल्फा माइनस में यहाँ लिख दिया नाइन्टी माइनस अल्फा, तो साइन हो गया, ये देखिए ये वाला माइनस में चला जाएगा, ये वाला माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि टू अल्फा माइनस में नाइन्टी हो जाएगा। एक तो ये पॉसिबल है। अच्छा दूसरा चीज चाहते हैं तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते थे कि अगर मैं अल्फा की वैल्यू यहाँ से निकालूं तो ये नाइन्टी माइनस में बीटा भी हो सकता है, क्या हो सकता है, नाइन्टी माइनस में बीटा हो सकता है। तो उसके हिसाब से देखिए क्या होगा, साइन अल्फा के जगह पे हमने नाइन्टी माइनस बीटा रखा और एक पहले से बीटा था, तो साइन क्या हो गया, ये नाइन्टी माइनस में टू बीटा हो गया। दोनों से आंसर निकालना है, नाइन्टी माइनस टू बीटा मतलब इसी में घट रहा है तो साइन में ही रहेगा, और साइन टू बीटा हमारे पास बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा, साइन टू बीटा बन जाएगा। और यहाँ से अगर रखेंगे तो ये हमारे पास कॉस में बन जाएगा, किसमें बन जाएगा, कॉस में बन जाएगा। तो एक जगह से साइन में भी आ सकता है और कॉस में भी आ सकता है। अब ऑप्शन में देखना है आपको कि कौन सा वाला आंसर आपसे पूछा गया है, ठीक है। हाँ ये कौन सा वाला हमारे पास आंसर पूछा गया वो आपको देखना है, क्योंकि ये तो माइनस में आएगा तो इसको तो छोड़ ही देते हैं क्योंकि हमको मिलेगा नहीं माइनस, क्योंकि ये तो ऑलरेडी पहले से माइनस में। अच्छा इसके साइन टू बीटा नहीं दिया है, ओके। एक चीज तो यहाँ भूल गए ना, साइन बदल जाएगा तो कॉस हो जाएगा ना, नाइन्टी डिग्री के साथ बदलता है, नाइन्टी डिग्री के साथ क्या होता है, साइन कॉस में, कॉस साइन में, टेन कॉट में, कॉट टेन में, तो ये क्या होगा कॉस टू बीटा, यानी कि ये वाला आंसर होगा डी वाला। ये तो माइनस में आ रहा था यहाँ से, तो माइनस कॉमन लेते तो फिर बाहर माइनस हो जाता तो ये गलत हो जाता ना, इसलिए इसको हमने छोड़ दिया। अब ये क्वेश्चन है, आपको इसको ट्राई करना है कि साइन ए कॉस भी दिया है, थ्री टेन ए बराबर टेन बी दिया हुआ है, कॉट स्क्वायर ए का मान निकालना है। और एक क्वेश्चन और मैं दिखा दे रहा हूँ, एक लास्ट क्वेश्चन ये भी, ये तो ये तो सीधा फार्मूला ही होता है कि tan A tan B tan C की वैल्यू क्या होती है हमारे पास, टेन ए टेन बी, इसको तो कुछ करना नहीं है, फार्मूला पता रहेगा। हाँ इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग लगाएंगे और कमेंट करके बताएंगे ठीक है, कि क्या होगा इसका आंसर। ठीक है, सभी के लिए क्वेश्चन है, कमेंट करके बताएंगे क्या आंसर होगा। साथ में आपको ये भी चीज़ देख लीजिए कि वीडियो को सभी लोग लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ये पी डी एफ अवेलेबल करा दिया जाएगा। बाकी जो लोग एप्लीकेशन पे नहीं पहुंचे हैं तो वो future cool college app download करेंगे, वहां पे आपको मिलेगा R R B A L P math special बत्तीस सौ पचास वाला, जिसमें अभी कूपन कोड अप्लाई हो रहा है फ्यूचर फिफ्टी का, जिससे फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा। इसके अलावा एक मैथ स्पेशल बैच हमने आज शुरू किया है, मतलब आज से इसमें क्लास चालू हो गई, अट्ठाईस से एडमिशन चालू हो गया था। तो ये हाँ, इसकी भी इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं coupon code future fifty, future fifty, जिससे आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। ठीक है, तो बाकी लोग वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और बैच को परचेज करना चाहते हैं तो future cool college app download करेंगे और वहाँ पे ये बैच मिल जाएगा आपको। तो बताएंगे सभी लोग। किसी के पास कोई डाउट हो तो अभी भी पूछ सकते हैं आप, किसी तरह का क्वेश्चन हो तो बता सकते हैं, जल्दी से कमेंट करेंगे।